पहले आपको जो है medhasoft.bih.nic.in का जो ऑफिशियल पोर्टल है यहाँ पे आपको आना होगा, जिसका लिंक हम नीचे उपलब्ध करवा दिए हुए हैं। आप क्लिक करेंगे और सीधे जो है इस पोर्टल पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं कि 10वीं पास जो भी प्रोत्साहन योजना है उसका 2024 का जो लिंक है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो मैट्रिक पास प्रोत्साहन योजना के लिए आवेदन है वो पोर्टल पे आप आ जाएंगे, जहां से आवेदन इजीली आप कर पाएंगे। ठीक है, यहाँ पे अगर आपने अभी तक जो है फॉर्म को नहीं भरा हुआ है तो 15 मई से पहले जो है फॉर्म को आपको भरना है, क्योंकि नहीं भरेंगे तो फिर हो सकता है कि आपको समय ना मिले। अब अपडेट क्या आया हुआ है, सबसे पहले तो जिनका कास्ट सर्टिफिकेट कैटेगरी जो है मिसमैच कर गया है उनको जो है यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करने का बटन दिया गया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अपना जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको डालेंगे, रजिस्टर मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ पे वेरीफाई करके अपना जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है, कैटेगरी मिसमैच अगर आपका हुआ है तो आप यहाँ पे अपलोड कर पाएंगे। ठीक है, ये आपका पहला अपडेट है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग का जो है कैटेगरी जो मिसमैच है वो हो गया है। आप खुद भी चेक कर सकते हैं कि आपका कोई प्रॉब्लम है कि नहीं है। तो उसके लिए होम के बटन पे आपको आना है और होम के बटन पे आने के बाद थोड़ा सा नीचे आना है। ठीक है, नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए गेट एप्लीकेशन स्टेटस का बटन मिलेगा, लेकिन इस पे क्लिक करेंगे तो वर्क नहीं करेगा। यहाँ पे ये डिसेबल दिखा रहा है, लेकिन आपको घबराना नहीं है, आपको रिपोर्ट के बटन पे जाना है और यहाँ पे click here to view application status का जो बटन है ना, इस पे आपको क्लिक करना है। ये आपका दूसरा अपडेट है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर है, जो कि अपने फॉर्म भरते समय मैट्रिक का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है दिया था, उसको डालना है और सर्च के बटन पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही सर्च के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने सबसे पहले आपने जो भी रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप किया हुआ है उसका रिसीविंग आप यहाँ पे प्रिंट करना चाहते हैं तो दोबारा प्रिंट कर सकते हैं। उसके बाद स्कूल और कॉलेज का नाम देखने को मिलेगा, स्टूडेंट का जो भी नेम है जो कि उसके रजिस्ट्रेशन के हिसाब से दिया गया है वो नेम देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आधार नंबर, मोबाइल नंबर देखने को मिल जाएगा। सबसे बड़ी बात है कि आपका जो अकाउंट वेरिफिकेशन है स्टेटस में आप देखेंगे तो अकाउंट यहाँ पे वेरीफाइड होना चाहिए और बाकी यहाँ पे बेनिफिशियरी स्टेटस में देखेंगे तो इनका जो है सभी यहाँ पे वेरीफाइड हो गया है, यानी कि कोई भी इनमें दिक्कत नहीं है। मान लीजिए अगर आपका जो आधार DOP यहाँ पे मिसमैच दिखा रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपके आधार कार्ड पे डेट ऑफ बर्थ कुछ अलग है और आपके मैट्रिक सर्टिफिकेट पर डेट ऑफ बर्थ अलग है, इसलिए जो यहाँ पे आपको मिसमैच दिखाएगा। लेकिन जिनका वेरीफाई हो गया है उनका सभी डेटा सही है तो वेरीफाई हो गया है। जिनका यहाँ पे कैटेगरी मिसमैच हो गया है, जैसे कि मैं आपको बताया, तो उसके लिए अपडेट आया हुआ है, तो अपना जो है सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड कर देंगे, उनका जो कैटेगरी मिसमैच है वो वेरीफाइड हो जाएगा। तो इस तरह से सारा वेरिफिकेशन होने के बाद अब इनको जो है यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा। अभी आप देखेंगे तो इनका टोटल वेरिफिकेशन हो गया है, लेकिन अभी तक इनके मोबाइल पे इनका जो यूजर आईडी पासवर्ड है वो सेंड नहीं किया गया है। तो हो सकता है कि आपके साथ भी एक कंडीशन होगा कि आपका जो है सभी चीज़ वेरीफाई हो गया होगा, लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे तो यूजर आईडी पासवर्ड आपको नहीं मिला होगा। और आप सभी जानते हैं कि यूजर आईडी पासवर्ड आने के बाद ही फॉर्म को यहाँ पे फाइनलाइज करना होता है, तब यहाँ पे फाइनलाइज में आपको यस दिखाता है, उसके बाद पेमेंट के लिए सेंड किया जाता है। तो जब तक आप फाइनलाइज नहीं करेंगे तब तक पेमेंट के लिए आपका जो एप्लीकेशन है वो सेंड नहीं किया जाएगा।
अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आपका यहाँ पे वेरीफाई हो गया, आपको यूजर आईडी पासवर्ड नहीं मिला हुआ है तो आपको क्या करना है। सबसे पहला कंडीशन कि आपको वेट करना है 2 से 4 दिनों का, जैसे कि वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया है तो 2 से 4 दिनों का वेट करना है। आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है जिसके लास्ट में यहाँ पे दिखा रहा है, इस पर आपका यूजर आईडी पासवर्ड सेंड कर दिया जाएगा। फिर भी नहीं जाता है तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, जाएंगे स्टूडेंट के बटन पर क्लिक करके तो यहाँ पे get user ID and password का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो अभी ये वर्क नहीं कर रहा है। अगर वर्क करता तो यहाँ पे नया एक ऑप्शन आता है जिसमें अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन देता, वहाँ पे डालकर अपना यूजर आईडी पासवर्ड अपने मोबाइल पे मंगा सकते हैं, जो कि अभी वर्क नहीं कर रहा है। लेकिन हाँ, 2 से 4 दिन में वर्क करने लगेगा तो आप यहाँ से मंगा सकते हैं, नहीं तो वेट करेंगे तो आपका जो यूजर आईडी पासवर्ड है आपको सेंड कर दिया जाएगा। ये दूसरा अपडेट हो गया। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि जब आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिल जाता है तो आप किस तरह से लॉगिन करके अपना फॉर्म को फाइनलाइज करेंगे। देखिए, यूजर आईडी पासवर्ड जो है आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर सेंड किया जाएगा, नहीं जा रहा है तो आप यहाँ से मंगा सकते हैं। आ जाने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है स्टूडेंट लॉगिन का, इस पर भी क्लिक करेंगे तो अभी वर्क नहीं कर रहा है, ठीक है, क्योंकि नया पोर्टल है, हो सकता है इसको डिसेबल किया गया है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो लॉगिन का सेक्शन खुलेगा, जिसमें आपको जो भी यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा उससे लॉगिन करके केवल जो है फॉर्म की जानकारी को चेक करके आपको लास्ट में फाइनलाइजेशन के बटन पर क्लिक करके OTP के थ्रू उसको फाइनलाइज कर देना है। बस आपका काम खत्म हो गया। अब आपका जो पेमेंट है वो सेंड के लिए भेज दिया जाएगा और जो भी आपका पेमेंट है, जो भी आपका आधार लिंक खाता है, आधार सीडेड खाता है, उसमें ट्रांसफर कर दी जाएगी। तो इस तरह से मैंने जो 3 अपडेट आपको बताया, तीनों अपडेट अपने आप में काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप स्थिति भी चेक कर सकते हैं, अपने जानकारी को चेक कर सकते हैं, यूजर आईडी पासवर्ड कैसे मिल सकता है, सभी जानकारी हमने इस वीडियो में कवर किया हुआ है। I hope video अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।